Namaskar dosto, स्वागत आप सभी का। मेरा नाम है विक्रम, आप देख रहे हैं VK math यूट्यूब चैनल। तो आज का जो ये वीडियो दोस्तों Indian Army GD की मैथमेटिक्स के लिए समय और दूरी Time And Distance का पार्ट फोर है, जिसमें हम इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिक समझने वाले हैं। इससे पहले के तीन वीडियो में दोस्तों हमने इसका बेसिक कॉन्सेप्ट बताया, इसकी कुछ ट्रिक भी हमने बताई है एग्जाम्पल से। तो आज की इस वीडियो में भी हम एग्जाम्पल से ट्रिक सोल्व करेंगे, ट्रिक को समझेंगे। तो अगर इससे पहले के वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो से पहले हम दस ट्रिक इसकी बता चुके हैं, आगे की ट्रिक अब हम समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो ट्रिक नंबर ग्यारह है वो कुछ इस प्रकार से है। एक नाविक धारा की दिशा में निश्चित दूरी तय कर पुनः पहले स्थान पर लौट आता है। यदि जाने और आने में कुल समय टी लगता है और नाव एवं धारा की चाल क्रमशः एक्स और वाई किलोमीटर प्रति घंटा है तो दूरी ज्ञात करना। तो इस प्रकार से जब क्वेश्चन हमें दिया जाता है कि एक निश्चित दूरी तय की जाती है और फिर उसी स्थान पर वापस कोई नाविक आता है और आने और जाने में समय हमें दिया जाता है और वहां पर दोस्तों नाव और धारा की चाल हमें दी जाती है, तो वहां पर देखिए दूरी जब हमें ज्ञात करनी है तो दूरी के लिए दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या ट्रिक है। यहाँ पर दोस्तों जो टी समय हमें दिया जाता है उसके साथ में हमें गुणा कराना है एक्स प्लस वाई का और एक्स माइनस वाई का, यानी कि जो चाल हमें दी जाएगी नाव और धारा की, उन दोनों को ऐड करना है, घटाना है, और बटे में यहाँ पर दोस्तों जो नाव की चाल है उसका दुगुना करना है, यानी कि दो अक्स यहाँ पर हमें लिखना है। तो ये जो दोस्तों दूरी आएगी ये आएगी किलोमीटर में, और यहाँ पर एक शर्त है कि यहाँ पर जो अक्ष है यानी कि जो नाव की चाल है वो धारा की चाल से अधिक होनी चाहिए, या हम कहें कि अक्ष का मान y से बड़ा होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये ट्रिक है जिससे हम दूरी ज्ञात करेंगे। चलिए इसका एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और इस ट्रिक को अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है। नदी में एक स्थान P से Q तक जाने तथा वापस आने में एक नाव चार घंटे का समय लेती है। यदि धारा का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटे हो तथा नाव का शांत जल में वेग चार किलोमीटर प्रति घंटे हो तो दूरी कितनी है। तो दूरी ज्ञात करने के लिए दोस्तों हमारे पास ट्रिक यह है कि यहाँ पर हमें क्या करना है, जो समय हमें दिया जाता है उसका गुणा हमें दोनों चाल को ऐड करना है और दोनों को घटाना है, लेकिन अक्ष का मान बड़ा होना चाहिए y से। तो यहाँ पर देखिए अक्ष हमारे पास है नाव की चाल, जो हमें नाव का वेग यहाँ पर दिया गया है चार किलोमीटर प्रति घंटे। अब यहाँ पर देखिए इसमें हम मान लगा देते हैं तो टी का मान क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए समय है चार घंटे का, तो टी की जगह हम चार रखेंगे, अक्ष का मान भी चार है प्लस वाई का मान यहाँ पर दो है, यहाँ पर भी देखिए अक्ष का मान चार वाई का मान दो, तो यहाँ पर हमने मान रख दिया। बटे में देखिए क्या हो जाएगा, दो का गुणा अक्ष के मान से, तो अक्ष का मान है यहाँ पर चार।
अब इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए चार और ब्रैकेट में है चार प्लस दो, तो चार गुणा चार प्लस दो हो जाएंगे छह। यहाँ पर ब्रैकेट है तो कोई चिन्ह नहीं होगा तो गुणा का चिन्ह होगा। चार में से दोस्तों यहाँ पर हम दो घटाएंगे, यहाँ पर दो बचेगा, बटे में यहाँ पर हो जाएगा दो गुणे चार। तो यहाँ पर देखिए चार से चार को कटा देंगे, दो से दो को कटा देंगे, केवल छह रहेगा, तो छह किलोमीटर की वहां पर दूरी होगी। इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन इस ट्रिक से हम सोल्व करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी अगली ट्रिक हम समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ट्रिक नंबर बारह है वो कुछ इस प्रकार से है। एक तैराक जल प्रवाह की विपरीत दिशा में एक निश्चित दूरी तय करने में टी वन घंटे लेता है, जबकि जल प्रवाह की दिशा में उसे टी टू घंटे लगते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो तैराक की चाल है, जो धारा की चाल है और जो समय हमें दिया जाता है उसमें देखिए क्या संबंध होता है। यहाँ पर देखिए तैराक की जो चाल है उसके बटे में दोस्तों यहाँ पर हम रखेंगे धारा की चाल, और ये देखिए बराबर हो जाएगा T one plus T two के, और बटे में हो जाएगा T one minus T two. ठीक है, यहाँ पर ये इसमें संबंध है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में हमें कुछ भी पूछा जा सकता है, जैसे तैराक की चाल पूछी जा सकती है, धारा की चाल, या टी वन समय या टी टू समय, यानी कि धारा की दिशा में समय, धारा की विपरीत दिशा में समय, तो इससे हम ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए इसके लिए एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और इस ट्रिक को भी अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है। एक नाविक धारा की दिशा में निश्चित दूरी तय करने में चार घंटे का समय लगाता है, जबकि उतनी दूरी धारा की विपरीत दिशा में तय करने में आठ घंटे लेता है। यदि नाविक का वेग शांत जल में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे हो तो धारा की चाल ज्ञात करें। अब यहाँ पर दोस्तों हमें ज्ञात करनी है धारा की चाल। तो ट्रिक में देखिए धारा की चाल हमें ज्ञात करनी है, इसे हम अक्स मान लेंगे और जो भी मान हमें दिए गए हैं वो हम रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए तैराक की चाल हमें दी गई है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे, तो इसकी जगह हम पंद्रह रखेंगे। बटे में धारा की चाल को हम अक्स मान लेंगे क्योंकि ये हमें ज्ञात करना है। यहाँ पर देखिए टी वन क्या है, टी वन है दोस्तों धारा की विपरीत दिशा में, ठीक है, जल प्रवाह की विपरीत दिशा में। जो हमें यहाँ पर दोस्तों टाइम दिया गया आठ घंटे, तो आठ में हम क्या करेंगे, चार को ऐड कर देंगे। बटे में यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, यहाँ पर हमें करना है T one minus T two. तो धारा की देखिए विपरीत दिशा में टी वन समय है, जो हमें यहाँ पर दिया गया आठ घंटे, तो आठ में से हम चार को घटा देंगे। अब यहाँ पर देखिए इसे हम सोल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह बट्टे एक्स है, बराबर में देखिए क्या हो जाएगा, आठ प्लस चार हो जाएंगे बारह और आठ माइनस चार हो जाएंगे चार। अब देखिए इसका हम तिरछा गुणा करा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, अक्स का गुणा बारह से, यानी कि अक्स गुणा बारह बराबर में हो जाएगा पंद्रह का गुणा चार से। अब यहाँ पर दोस्तों अक्स के साथ में बारह गुणा में है तो इसके बटे में जाएगा, तो पंद्रह गुणे चार बटे बारह। अब इसे हम सोल्व कर लेंगे तो पंद्रह का गुणा चार से कराएंगे, ये हो जाएगा दोस्तों साठ, और साठ में बारह का भाग हम लगाएंगे तो ये भाग जाएगा पांच बार।
तो यहाँ पर दोस्तों जो धारा की चाल होगी वो हो जाएगी पांच किलोमीटर प्रति घंटे। तो इस प्रकार से इस ट्रिक से ऐसे क्वेश्चन आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी अगली ट्रिक हम समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगली ट्रिक है वो कुछ इस प्रकार से है। किसी तैराक को धारा के विरुद्ध डी वन किलोमीटर जाने में तथा धारा की दिशा में डी टू किलोमीटर जाने में प्रत्येक दशा में टी समय लगता है, तो तैराक की चाल और धारा का वेग हम कैसे ज्ञात करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देखिए तैराक की चाल हमें ज्ञात करनी है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो डी वन है, डी वन यहाँ पर है दोस्तों धारा के विरुद्ध, इसमें दोस्तों हम ऐड कर देंगे जो धारा की दिशा में जो दूरी है, ठीक, और इसके बट्टे में हम रखेंगे टू टी यानी कि समय का दुगुना। तो ये दोस्तों इसकी ट्रिक है। अब यहाँ पर देखिए अगर हमें धारा का वेग ज्ञात करना है तो जो यहाँ पर दोस्तों दूसरी दूरी है यानी कि धारा के दिशा में जो दूरी है उसमें से हमें धारा के विरुद्ध जो दूरी है डी वन उससे घटा देना है और बटे में यहाँ पर हमें टू टी करना है, ठीक है। तो ये ट्रिक है धारा के वेग ज्ञात करने की। इस ट्रिक से दोस्तों हम ऐसे क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस ट्रिक के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और उसे हम सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल है वो कुछ इस प्रकार से है। यदि अंशुल को धारा के विरुद्ध 15 किलोमीटर जाने में तथा धारा की दिशा में 21 किलोमीटर जाने में प्रत्येक दशा में तीन घंटे लगे तो धारा का वेग क्या है। अब यहाँ पर देखिए धारा का वेग हमें ज्ञात करना है, तो इसके लिए दोस्तों ट्रिक है D two minus D one बटे टू टी। तो यहाँ पर देखिए डी टू यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो इक्कीस किलोमीटर हमें दिया गया है, डी वन हो जाएगा पंद्रह किलोमीटर और समय हमें दिया गया है तीन घंटे। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, इक्कीस में से हम पंद्रह को घटा देंगे, बटे में यहाँ पर दोस्तों दो का गुणा हम समय से करा देंगे, तो दो गुणा समय है तीन घंटे। अब इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इक्कीस में से पंद्रह हम घटाएंगे, यहाँ पर छह बचेंगे, बटे में हो जाएगा देखिए दो का गुणा तीन से छह, तो छह में छह का भाग जाएगा एक बार, तो एक किलोमीटर प्रति घंटे यहाँ पर धारा का वेग हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसे क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसकी अगली ट्रिक हम समझते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगली ट्रिक है वो कुछ इस प्रकार से है कि यदि एक तैराक को धारा की दिशा में अक्ष दूरी एवं धारा की विपरीत दिशा में वाई दूरी तय करने में समान समय लगे तो तैराक की चाल और धारा की चाल में देखिए क्या संबंध होगा। तैराक की चाल बटे धारा की चाल बराबर हो जाएगा दूरी का योगफल बटे दूरी में अंतर। यानी कि यहाँ पर दोस्तों अक्ष और वाई दूरी हमें दी गई है, तो अक्ष प्लस वाई बटे में अक्ष माइनस वाई। तो ये दोस्तों ट्रिक है। यदि हमें इस प्रकार से दिया जाता है कि धारा की दिशा में और धारा की विपरीत दिशा में दूरी है और उसे तय करने में समान समय लगा है, तो यहाँ पर हमें तैराक की चाल, धारा की चाल या अक्ष वाई किसी का भी मान पूछा जा सकता है। चलिए यहाँ पर इसके लिए एक एग्जाम्पल हम लेते हैं और इस ट्रिक को अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस ट्रिक के लिए जो एग्जाम्पल वो कुछ इस प्रकार से है। एक आदमी धारा के साथ 24 किलोमीटर तथा धारा के विपरीत 18 किलोमीटर जाने में बराबर समय लेता है। यदि धारा की गति 6 किलोमीटर प्रति घंटे हो तो आदमी की गति क्या होगी। यहाँ पर देखिए हमें तैराक की गति ज्ञात करनी यानी तैराक की चाल या आदमी की चाल हमें ज्ञात करनी है, तो उसके लिए यहाँ पर दोस्तों इस फॉर्मूला में हम मान लगा देते हैं इस ट्रिक में। तो यहाँ पर देखिए तैराक की चाल यानी कि आदमी की चाल हमें ज्ञात करनी है, तो इसे हम अक्ष मान लेते हैं, बटे में धारा की चाल हमें दी गई है छह किलोमीटर प्रति घंटे, तो यहाँ पर हम रख देंगे। बराबर में क्या होगा इसका संबंध देखिए अक्ष प्लस वाई बटे अक्ष माइनस वाई।
तो एक्स है 24 किलोमीटर और वाई है दोस्तों यहाँ पर 18 किलोमीटर, तो 24 प्लस 18 हम यहाँ पर करेंगे, बटे में क्या हो जाएगा यहाँ पर 24 माइनस अठारह, ठीक है। इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोस्तों एक्स रहेगा, इनका हम वज्र गुणा करा देते हैं साथ में ही। तो 24 और 18 को हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएंगे दोस्तों 42 और बटे में देखिए 24 में से 18 हम घटाएंगे तो यहाँ पर 6 बचेंगे। और यहाँ पर देखिए वज्र गुणा हमने किया था तो यहाँ पर जो 6 थे वो इसके गुणा में जाएंगे, तो इसके गुणा में हम कर देते हैं। 6 से दोस्तों 6 को हम कटा देंगे, 42 रहेगा तो 42 किलोमीटर प्रति घंटे उसकी चाल हो जाएगी। इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हमने चार ट्रिक समझी है। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आगे आने वाले वीडियो में इस ट्रिक से संबंधित जो भी क्वेश्चन है Time And Distance के वो हम सोल्व करेंगे। तो आगे आने वाले वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मिलता हूं आपसे इसी की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।